हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? तो I hope सब अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो टेंथ वालों के लिए है और आप लोगों का पेपर है इंग्लिश का, है ना? चार को है शायद आप लोगों का पेपर, यार या पाँच को। तो आज की वीडियो में हम इंग्लिश का जो है पार्ट देखने वाले हैं सब्जेक्टिव वाला, कि आपको सब्जेक्टिव में क्या क्या चीज़ें करनी है और किस तरह से करनी है, कौन कौन से क्वेश्चन आप लोगों को आएंगे, ठीक है। एक एक पार्ट करके करवाऊंगी क्योंकि फिर वीडियो बहुत लेंथी हो जाती है, ठीक है ना। तो फर्स्ट पार्ट में आप देख सकते हैं क्या क्या चीज़ें हैं जिनसे आप फ्री के मार्क्स गेन कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें आप ईजिली कर सकते हो। ओके, फर्स्ट देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन किस तरीके का आया हुआ है, दोनों में से एक करना है। You are Arnav और Anvi, write an application to the principal of your school for remission of fine. तो एप्लीकेशन आ रखी है पाँच नंबर की, देखिए, है ना। तो एक रिमिशन ऑफ फाइन हो गई, ओके। उसके बाद में advising him to take part in games, ये हो गया कि आपको पार्ट्स लेना पड़ेगा, लेना है गेम के अंदर, तो उसके ऊपर आप यंगर ब्रदर को अपनी एप्लीकेशन लिख रहे हो, इस तरह की फॉर्मल इनफॉर्मल दोनों लेटर आई हैं, ठीक है। तो मैं अब इस पर एक वीडियो अलग से दोबारा बनाऊंगी कि आपको इनके पैटर्न वगैरह क्या क्या ऐसी चीज़ें हैं जिनको ध्यान से पढ़ के जाना है पेपर में, वो लास्ट डे हम रिवाइज कर लेंगे, ठीक है। तो ये आपको एक चीज़ अच्छे से पढ़नी है। सेकंड क्वेश्चन है attempt any one of the following. अब देखिए यहाँ पर तीन चीज़ें आपको दी हैं, उसमें से सिर्फ एक करना है। जो बेटा ये चीज़ होती है ना, ये आपको अच्छे से ये चीज़ें ध्यान से पढ़नी होती हैं, ये ऊपर की चीज़ें अच्छे से ध्यान से पढ़ना है। कई बच्चे ये चीज़ें पढ़ते नहीं हैं और तीनों के तीनों करके आ जाते हैं, तो ऐसा नहीं करना है, ठीक है। तो देखिए इन तीन चीज़ों में से आपको एक चीज़ करनी है। फर्स्ट क्या है, पैराग्राफ है विजिट टू अ जू, ठीक है। स्टोरी है the fox and the grapes. उसके बाद में लास्ट जो है आपको लिखना है रिपोर्ट। तो देखिए रिपोर्ट भी आ रखी है, पैराग्राफ आ रखा है, स्टोरी आ रखी है। इन तीन चीज़ों में से एक चीज़ करनी है आप लोगों को। तो आप इन तीन चीज़ों को रिवाइज़ कर लीजिए, रिविजन कर लीजिए, जो चीज़ आप बना के लिख पाएँ उसको लिख लीजिए, ठीक है, ईजी है। तो फाइव मार्क्स यहाँ से फ्री के मिलेंगे, फाइव मार्क्स यहाँ से फ्री के मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट जो है आंसर, क्वेश्चन आंसर्स हो गए। Write the story of Lencho's faith in God. तो ये बहुत ईजी आंसर है। लॉन्ग क्वेश्चन जो होंगे उनको करेक्टर स्केच वाले और जो लॉन्ग लॉन्ग इंपॉर्टेंट होंगे उनको पढ़ के जाना, ठीक है, क्योंकि वो पढ़ोगे पाँच नंबर का आएगा, बना बना के उसको लिख दो। जो चीज़ें आपको स्टोरी लेंचोस फेथ जो इन गॉड स्टोरी उसके बारे में जो जो पता है वो लिख दो, काम चल जाएगा। ओके, उसके बाद में राइट the character sketch आ गया। देखिए और लिखा हुआ है ना बीच में, और इसका मतलब होता है कि आपको इसमें से एक करना है। करेक्टर स्केच भी आ गया और जो ये स्टोरी का बारे में था वो भी आ गया, तो इन दोनों में से कोई भी एक चीज़ आप कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद देखिए आप लोगों को यहाँ दिया हुआ है write any four of these following question. तो क्वेश्चन कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, देख रहे हो आप, सात क्वेश्चन हैं, आपको सात में से सिर्फ चार करने हैं। तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, बहुत अच्छा, बहुत ईजी पेपर आता है, बिल्कुल भी डरना नहीं है, घबराना नहीं है। चॉइसेस मिलती हैं, हर चीज़ में चॉइस है देखो, है ना। इसलिए मैं हमेशा से आप लोगों को बोलती हूँ कि चॉइसेस मिलती ही हैं, तो टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। उसके बाद में देखिए अगला फिफ्थ जो है पोइट्री सेक्शन आ गया, उसके अंदर से कोई भी टू क्वेश्चन करने हैं, answer any two of the following, है ना। तो कितने हैं टोटल, एक दो तीन चार, चार चीज़ें हैं, आपको इनमें से कोई दो क्वेश्चन के आंसर लिखने हैं, ठीक है, ईजी हैं।
उसके बाद में सिक्स्थ जो है answer in hundred words, hundred word का मतलब ये लॉन्ग है। फिर से देखिए यहाँ पर करेक्टर स्केच आ गया, करेक्टर स्केच मैंने अभी बोला ना आपको पढ़ना है। उसके बाद में describe the scene when Mister Jeffers tries to arrest a man without a head. तो इसमें से आपको जो एक आता है, ये वाला ज़्यादा ईजी है, ये वाला ज़्यादा इजी है। तो अगर आपको जो भी आता है आप अच्छे से अपने आप बना के उसको लिख सकते हैं। बीच में और लगा हुआ है तो इसका मतलब कि आपको इसको आ, कोई भी एक करना है, ठीक है। उसके बाद में सेवन्थ लास्ट क्वेश्चन जो सब्जेक्टिव का है उसके अंदर से भी आपको थ्री करने हैं, एनी थ्री। ये आपने ध्यान से सब बच्चों ने ये हेडिंग ज़रूर पढ़नी है, ठीक है ना। तो इसमें आपको क्वेश्चन वन टू थ्री फोर फाइव, पाँच छः सात ऐसे मिलेंगे, आपको चॉइस मिलेगी कि इसमें से आपको करने हैं, ठीक है ना। उसके बाद में यहाँ पर देखिए आपको क्वेश्चन आंसर, क्वेश्चन जो चैप्टर हैं उनके नाम भी दिए हुए हैं ताकि आपको थोड़ा हिंट मिल जाए कि इस चैप्टर में से आया है, तो आप इसी से बना बना के लिख सकते हो, है ना बेटा। तो इसलिए ये सब्जेक्टिव पार्ट है, बहुत इजी है। फ्री के मार्क्स आपको चालीस में से, चालीस में से आप ट्वेंटी से अबव मार्क्स जो हैं वो फ्री के ऐसे ही लेके आ सकते हो। कैसे ला सकते हो, यहाँ पर देखो दो क्वेश्चन करने हैं, यहाँ पर देखो हंड्रेड वर्ड का एक क्वेश्चन करना है। लॉन्ग क्वेश्चन के बारे में कुछ आता हो वो बना के लिखिए आना। पाँच नंबर, पाँच नंबर ये फ्री के हैं, दस नंबर यहाँ से हो गए। और लॉन्ग क्वेश्चन अगर आप दो कर लेते हो तब भी आपके ये शॉर्ट में से कोई कर लेते हो तो दस नंबर वहाँ से, बीस नंबर तो आपके आएंगे ही आएंगे, ठीक है। तो बिल्कुल टेंशन की बात नहीं है। तो ये सब्जेक्टिव पार्ट था सिर्फ बेटा, ठीक है। उसके बाद में धीरे धीरे मैं अभी ऑब्जेक्टिव पार्ट लेकर आऊँगी, एमसीक्यू। उसके बाद में इंग्लिश में आप क्या क्या चीज़ें ऐसी हैं जो फ्री के मार्क्स दिलाएंगी और अच्छे से वो करके लेके आप जाओगे, वो चीज़ मैं आपको करवाऊँगी, ठीक है ना। तो धीरे धीरे सारी चीज़ें सीख लेंगे, पेपर में बहुत टाइम है तो बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट के साथ। Thank you so much for watching. जो आपके फ्रेंड्स हों उनको भी बोलिए चैनल से जुड़ने के लिए, वीडियो शेयर कीजिए ताकि वो भी ये सारी चीज़ें सीख पाएँ, देख पाएँ और आप एक आइडिया ले पाएँ। ओके, और आप लोगों के कमेंट्स जो हैं वो बहुत अच्छे थे, मुझे बहुत खुशी हुई कि आप लोगों का सोशल साइंस का पेपर अच्छा हुआ और ट्वेल्थ वालों का हिंदी का पेपर अच्छा हुआ, सेम वही आया हुआ था जैसे मैंने आप लोगों को पैटर्न बताया था, तो बहुत अच्छा लगा। आई होप सारे पेपर आपके बहुत अच्छे जाएंगे, बहुत अच्छी परसेंटेज बनेगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ। Thank you so much for watching, bye bye. एक चीज़ और, वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, ठीक है ना। और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिएगा ताकि जैसे ही वीडियो डालूँ और वैसे ही आप लोगों को मिल जाए। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching, bye bye.